नमस्ते अक्का सुमित्रा, नई दुकान खरीदने की आपकी योजना का क्या हुआ? क्या आपने बैंक रिंड के लिए आवेदन किया था? हाँ अक्का, बैंक करमचारियों ने बताया कि मुझे दीर्ग कालिक रिंड लेने के लिए आवेदन करना चाहिए उन्होंने बताया कि ये कारिशील पुझी रिंड से अलग है और नई दुकान खरीदने के खर्चों को पूरा करने में सहायक होगा बिल्कुल सही है सुमित्रा, आपके व्यवसाय की आविशक्ता के आधार पर व्यवसाय रिंड या तो अलपकालिक या दीर्ग कालिक हो सकता है कारिशील पुझी रिंड जिसके बारे में मैंने आपको पहली बताया था, एक अलपकालिक रिंड है इस रिंड के तहट आपकी अलपकालिक जरूरतों, जैसे की व्यवसायक आएक कम होने पर स्टॉक खरीदने या नकदी बनाए रखने के लिए आप उधार ले सकती है समझ गई अक्का, लेकिन मैं दीर्ग कालिक और अलपकालिक रिंड के सटीक अंतर को नहीं समझ पाई एक से पाँच वर्ष का हो सकता है, जबकि दीर्ग कालिक रिंड एक से अधिक एवं आठ वर्ष तक का हो सकता है सावधी रिंड लेने से पहले आप खुद से पूछें कि आप धन का उपियोग परी समपती खरीदने में करेंगे या व्यपार चलाने में ठीक है, तो मुझे समझने का प्रयास करने दीजिए सबजियों का अपना स्टॉक बनाए रखने के लिए मैं अल्प कालिक रिंड लूँगी लेकिन दुकान, नई अल्मारियां या बिलिंग मशीन खरीदने के लिए दीर्ग कालिक रिंड लूँगी क्या ये सही है अक्का? बिल्कुल ठीक है समित्रा लेकिन अक्का, यदि मैं दीर्ग कालिक रिंड लेती हूँ, तो कई वर्षों तक किष्टों का भुकतान करूँगी ऐसी स्थिती में मुझे लगता है अल्प कालिक रिंड बहतर है आपकी क्या सला है? जब आप दीर्ग कालिक रिंड लेती हैं, तो रिंड की मासिक किष्टों की राशी कम होगी और चुकाने के लिए आपको अधिक वर्ष मिलेंगे इससे आपको अपने विवसाय चलाने के लिए पारियाप्त आय बनाय रखने में मदद मिलेगी और आपको एक नई दुकान खरीदने में भी मदद मिलेगी समझ गई अक्का, लेकिन क्या मुझे जर्ण की पातरता होगी? हाँ, हर बैंक के अलग-अलग पातरता मापदंड होती है आम तोर पर यदि आप दो साल से विवसाय कर रही हैं तो अधिकांश बैंक दीर्क कालिक रिंड दे देंगे धन्यवाद अक्का, मैं अपने विवसाय के खर्चों की सूची बनाऊंगी और ये पता लगाऊंगे कि मुझे कितना सावदी रिंड लेने की आवशक्ता है